Good morning everyone. We are announcing our next online batch for UPSC examination. और ये जो बैच है ये ट्वेल्थ ऑफ September से स्टार्ट होगा। इस वीडियो में हम इस बैच की पूरी कंप्लीट रूपरेखा को जानेंगे। रूपरेखा का अर्थ है कि how we are going to approach this very batch और इस बैच के क्या सेलिएंट एस्पेक्ट होंगे, किस तरह से हम इसमें आपको पढ़ाएंगे, किस प्रकार से आपको नोट्स दिए जाएंगे, कैसे आपकी टेस्ट सीरीजेस कंडक्ट की जाएंगी। तो ये जो सारी एक्टिविटीज इस बैच के साथ एसोसिएटेड है उस सबको हम लोग डिस्कस करेंगे, उसके टाइमलाइन को डिस्कस करेंगे, किस समय पे किस प्रकार की एक्टिविटीज के अंदर चलेगी, राइट। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि नेक्स्ट ईयर UPSC examination आपका मई लास्ट में कंडक्ट किया जाएगा, तो ये जो बैच है उस डेट को नजर में रखते हुए ही एग्जीक्यूट किया जाएगा। और जो फी है इस बैच की वो है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज। ये कंप्लीटली ऑनलाइन बैच है जो बारह September से स्टार्ट होगा। अगर इस बैच में अदर देन कोई भी आपकी इंक्वायरी है, जैसे कि किस प्रकार से आपकी स्ट्रैटेजी रहनी चाहिए, आपका पर्टिकुलर कोई एकेडमिक बैकग्राउंड है, कोई स्पेशल कंसर्न है जिसमें आपको पर्सनली बात करने की आवश्यकता है, तो स्क्रीन पे मेरा नंबर शेयर्ड है, तो आप डायरेक्टली मेरे साथ बात कर सकते हैं। जो लोग CivilsTap को पहले से जानते हैं तो हम लोगों का जो है UPSC के अंदर काफी ज्यादा रिजल्ट्स हैं, चाहे वो ias है, ips है, आईआरएस है, मल्टीपल रैंक होल्डर्स रहे हैं। उसके अलावा Punjab PCS के अंदर, Himachal PCS के अंदर, हरियाणा, यूपी, जितने भी स्टेट सर्विसेज है, इवन उड़ीसा, महाराष्ट्र, इतने सारे स्टेट सर्विसेज में भी हमारे बहुत ज्यादा सिलेक्शंस रहे हैं। तो उसका जो, अ, सिलेक्शंस का रीजंस है अगर हम जानेंगे तो एक है एक्सपीरियंस फैकल्टीज का होना और साथ में रेलिवेंट स्टडी मटेरियल। अगर आप देखेंगे पिछले चार पांच साल से, क्योंकि आप लोग कहीं ना कहीं जब तैयारी करते हैं तो हम किसी टॉपर से बात करते हैं, किसी सिलेक्टेड कैंडिडेट से बात करते हैं या अपने लेवल पे रिसर्च कंडक्ट करते हैं, तो हम देखेंगे पिछले चार पांच सालों में UPSC के डायनामिज्म बहुत बदले हैं। UPSC का पैटर्न बदला है, UPSC का तरीका बदला है, UPSC की अप्रोच बदली है। तो एक यंग ब्रीड अब सामने आ रही है। तो अगर कोई UPSC को बहुत तरीके के साथ प्लान्ड वे में स्ट्रेटेजी, प्लान वे में अप्रोच करे तो इस पेपर को आसानी से निकाला जा सकता है। और आप देख ही सकते हैं कि लगातार हमारे साथ भी हमने देखा कि कितने सारे यंग बच्चों ने इस पेपर को बहुत कम एज में क्वालिफाई किया है और कम समय में क्वालिफाई किया है। तो अगर अपने पास राइट मेंटोर्स हो, अपने पास एक्सपीरियंस फैकल्टीज है और अपने पास अगर सही कंटेंट है तो पेपर जल्दी निकलता है। ये पेपर जल्दी निकालने का ही टाइम काम है, राइट। तो इस बैच की रूपरेखा में हम जब इसको अप्रोच करेंगे पूरे पेपर को, तो हमने तीन चीजों को कवर करना है आपका। हम लोग प्रीलिम्स को कवर करेंगे, हम पूरी तरीके से आपका मेंस कवर करेंगे और इंटरव्यू को कवर करेंगे। तो ये तीनों ही examination के इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हैं। प्रीलिम्स के अंदर जैसा कि आप जानते हैं, जो, अ, आज की डेट में प्रीलिम्स examination को अगर हम देखा जाए क्लियर करने के लिए दो अप्रोचेस होती है। एक होता है कि कन्वेंशनली जिस प्रकार से आपके क्लासरूम में फाउंडेशन कोर्स पढ़ाया जाता है उसको भी हम लोगों ने कवर करना है, जिसमें कॉन्सेप्ट पढ़ाए जाते हैं।
प्रीलिम्स में जैसे अगर 100 सवाल आते हैं तो 100 में से काफी ज्यादा नंबर के सवाल कॉन्सेप्ट ड्रिवन होते हैं। ज्यादा नंबर के सवाल मींस 100 में से 45 से 55 सवाल आपके कॉन्सेप्ट बेस्ड सवाल होते हैं। हिस्ट्री के सवाल हैं, ज्योग्राफी के सवाल हैं, इकोनॉमी है, एनवायरनमेंट है, <coughs> साइंस है, इन सब के कॉन्सेप्ट सवाल आते हैं। बाकी के rest of the question will be asked from the domain of current affair. Current affair बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है और बिना करंट अफेयर पढ़े आज की डेट में UPSC का प्रीलिम्स क्वालिफाई किया ही नहीं जा सकता। जनरली जब हम कन्वेंशनल coaching को देखते हैं तो क्या किया जाता है, क्लासरूम में पढ़ा के बच्चे को छोड़ दिया जाता है इस भरोसे कि वो खुद कहीं से करंट अफेयर पढ़ ले। तो इस तरीके से आप देखोगे सिलेक्शन रेट डिप हो जाता है। तो हम लोग जो है पूरा होलिस्टिकली चीजों को कवर करेंगे, एंड टू एंड सॉल्यूशन आप लोगों को ऑफर किया जाएगा। एंड टू एंड सॉल्यूशन में क्या है कि क्लासेस में कॉन्सेप्ट भी पढ़ाए जाएंगे, साथ में रोजाना बेसिस पे आपको करंट अफेयर पढ़ाए जाते हैं हर सब्जेक्ट के। तो इन करंट अफेयर और इन कॉन्सेप्ट से मिला के आपका प्रीलिम्स सिक्योर होता है। अदरवाइज प्रीलिम्स क्वालिफाई करना बहुत कठिन है with the passage of time. जैसे अगर मैं आपको नंबर्स की बात करूं, मैंने कई वीडियोस में आप लोगों के साथ शेयर किया है कि 10 लाख से ज्यादा बच्चे इस पेपर को फिल करते हैं और अगर प्रीलिम्स में देखा जाए तो सीट्स होती हैं तकरीबन तकरीबन 10,000 बच्चे प्रीलिम्स को क्वालिफाई करते हैं 10 लाख में से। तो मींस पहली जो स्टेज है जिसको स्क्रीनिंग आउट कहते हैं, 99% बच्चे, 99 इज द फिगर, केवल 1% बच्चे ही प्रीलिम्स को क्वालिफाई कर पाते हैं, 99 डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं। तो इसका मतलब प्रीलिम्स निकालना भी एक टीडियस टास्क है UPSC का। उसके बाद अगर आप मेंस को देखोगे तो जो बच्चे प्रीलिम्स को क्वालिफाई करते हैं उसमें से अगर मेंस को देखा जाए तो नॉट मोर देन 2200, आजकल जो फिगर चल रही है 2200, 2300 प्रीलिम्स के बाद मेंस को क्वालिफाई करते हैं, तो वो ऑलरेडी इतना कम रह गया। तो आप देखोगे तो 20% ही रह गया जिन्होंने प्रीलिम्स को क्वालिफाई किया था, उनका 20%। इंटरव्यू को देखा जाए तो सीट्स वेरी करती हैं, अगर 800-900 सीट है तो 2200 में से 900 का सिलेक्शन होगा, रेस्ट ऑफ द कैंडिडेट्स 1200-1300 बच्चों का सिलेक्शन नहीं होगा। तो आप देखिए कि कितना कॉम्पिटिटिव examination है कि लेट्स एज्यूम अगर 1000 सीट्स भी है और 10 लाख बच्चों ने फॉर्म को फिल किया है तो फाइनली 0.01% बच्चों का ये पेपर क्वालिफाई हो रहा है। लेकिन कोई आपको इतना जो है ऑनेस्टली चीज नहीं बताएगा, क्योंकि इस तरीके से अब इससे हम लोग क्या करेंगे, निराश नहीं होंगे इस नंबर्स को सोच के, क्योंकि इसी, इसी के अंदर जिसका चाहे पहले साल नहीं होगा उसका दूसरे साल जरूर होगा। तो मींस कि there is a ray of hope, हम इस पेपर को क्वालिफाई कर सकते हैं, उसकी कुछ सेट ऑफ क्राइटेरियाज है, राइट, उसका कुछ प्रोसेस है कि किस तरह से पेपर को क्वालिफाई किया जाता है, तो वो सारी डिटेल मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो प्रीलिम्स examination के अंदर हमने ये देखना है, ये नंबर्स मैंने आपको क्यों बताए, इन नंबर्स के द्वारा आप ये जान पाओगे कि ये पेपर हाईली कॉम्पिटिटिव पेपर है।
दूसरी बात, अब प्रीलिम्स में रेंज ऑफ सब्जेक्ट, हिस्ट्री भी है, ज्योग्राफी भी है, पॉलिटी भी है, इकोनॉमी भी है, साइंस भी है, एनवायरनमेंट भी है, देन करंट अफेयर भी है इतना सारा, तो रेंज ऑफ सब्जेक्ट बहुत ज्यादा है। तो ये पेपर ना कि केवल कॉम्पिटिटिव है, दूसरा डिफिकल्ट भी है और बहुत बड़ा examination है। अभी तो हमने मेंस की बात ही नहीं करी है। तो इतने बड़े examination में आपको बहुत पेशेंस और बहुत हार्डवर्क लगता है और राइट अप्रोच होना बहुत जरूरी है कि हम सब कुछ पढ़ना अफोर्ड नहीं कर सकते इस examination में। दूसरा, हम ड्रिफ्ट होना अफोर्ड नहीं कर सकते इस examination में, क्योंकि ड्रिफ्ट होंगे तो शायद हम फाइनल जो 1000 बच्चा सेलेक्ट हो रहा है उसके अंदर नहीं पहुँच पाएँगे। तो हमें इन चीजों के बारे में सोचना है कि अगर हमें देखना है कि ये हाईली कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, ये बहुत डिफिकल्ट एग्जाम है, तो हमारी प्रिपरेशन का स्टैंडर्ड भी उसी लेवल का होना चाहिए। तो हम इसमें राइट अप्रोच को बहुत प्रमोट करते हैं, स्ट्रेटेजी को बहुत प्रमोट करते हैं, राइट। तो ये सारी चीजों को नजर में रखते हुए ही आपका प्रीलिम्स पढ़ाया जाता है। मैं बताऊँगा क्लासेस उसके बाद कैसे एग्जीक्यूट की जाएँगी। फिर मेंस examination है। मेंस examination एक वर्ड आप जरूर लिखिए, ये होलिस्टिक अंडरस्टैंडिंग का एग्जाम है। और ओवरऑल UPSC का जो एग्जाम है ये examination नॉलेज का नहीं है। एक चीज को बार-बार आप लोग समझिए कि कोई बच्चा अगर 10 साल तैयारी करे तो उसकी नॉलेज हमेशा 1-2 साल तैयारी करने वाले बच्चे से ज्यादा होगी। लेकिन एक अटेम्प्ट में, सेकंड अटेम्प्ट में बच्चों ने जो क्वालिफाई किया है वो because of the understanding of the things. Understanding समझ है, एक है शब्द नॉलेज, तो ज्ञान और समझ के अंदर बहुत फर्क होता है। तो हमने इस पेपर की अगर अप्रोच सही रखी है तो हम इस पेपर को समझ चुके हैं, हम उसकी एंटायर्टी को समझ चुके हैं, हम उसके रूपरेखा को समझ चुके हैं, हम उसके स्वभाव को समझ चुके हैं। तो अगर हम पेपर के इनहेरेंट नेचर को समझ लेते हैं तो हम इस पेपर को बहुत इजीली क्वालिफाई कर सकते हैं और रिलेटिवली कम एफर्ट में क्वालिफाई कर सकते हैं। तो understanding is all about the mains examination. Mains examination में आप ऑर्गेनिकली लिंक्ड सब्जेक्ट को पढ़ते हैं और होलिस्टिक एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करते हैं, जिसके अंदर अब नए subject other than prelims examination mains में सब्जेक्ट डबल हो जाते हैं। There are 12 subject in mains examination. तो मेंस और डिफिकल्ट है प्रीलिम्स से। इसलिए मैं बोलता हूं कि UPSC का एग्जाम कॉम्पिटिटिव होने के साथ साथ बहुत बड़ा है, बड़ा in the sense of its syllabus. तो ये बहुत बड़ा examination है, इसलिए ये कॉम्पिटिटिव examination भी है, क्योंकि बच्चा बहुत कंपीट कर रहा है। और मेन बात, जैसे बैंकिंग भी कॉम्पिटिटिव है, 1 करोड़ बच्चा बैंकिंग के पेपर को देता है, लेकिन UPSC का एग्जाम इसलिए डिफिकल्ट है क्योंकि इंडिया का जो बेस्ट माइंड है वो UPSC का एग्जाम दे रहा है। आप ये समझिए कि आप इंडिया के जो 10 लाख है वो बेस्ट 10 लाख बच्चों से कंपीट कर रहे हैं आप लोग। एक बैंकिंग का एग्जाम है जिसमें 1 करोड़, एसएससी का एग्जाम 1 करोड़ बच्चा दे रहा है, लेकिन वो इंडिया का बेस्ट ब्रेन नहीं है, तो वहाँ लेवल ऑफ कॉम्पिटिटिवनेस रिलेटिवली कम है।
राइट। तो इन चीजों को आप अंडरस्टैंड करते हुए पेपर को जरूर शुरू कीजिए। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि शायद जब हम लोगों ने तैयारी शुरू करी तो हमें गाइड करने वाला कोई नहीं था, तो हमने इन अप्रोचेस के साथ पेपर को कभी भी स्टार्ट नहीं किया था। तो अगर हम इन अप्रोच के साथ पेपर को स्टार्ट करते हैं तो दो चीजें होती हैं, आपकी सीरियसनेस बहुत बढ़ जाती है क्योंकि आपको डेटा पता है कि ये पेपर में डिस्क्वालीफाई होने के चांसेस ज्यादा हैं, क्वालिफाई होने के 0.1%, हमने अभी रेट निकाल के देखा 0.1% सिलेक्शन रेट है, और वो भी तब जब 1000 सीट्स हैं, ये ज्यादा लिखी हुई है मैंने, सीट्स 800 या 700 ही होती हैं, राइट। तो ये 1% से भी कम डेटा निकल के आएगा। तो हमारे अंदर सीरियसनेस आएगी कि अगर हम इस पेपर को तैयार कर रहे हैं तो हमें इन 800 बच्चों में जाना है जो 10 लाख है, और ये 10 के 10 लाख ब्रेन वाइज और कॉम्पिटेंसी वाइज बहुत कॉम्पिटेंट बच्चा है, राइट। तो हमारे अंदर वो सीरियसनेस आनी चाहिए। दूसरी बात, इस पूरे examination की ये जो फ्रेमवर्क मैं आपको बता रहा हूं, इससे आपको पता चलेगा कि अप्रोच क्या होती है examination को क्वालिफाई करने की। इसके अलावा हमारे ही यूट्यूब चैनल CivilsTap UPSC पे मैं एक डिटेल्ड स्ट्रेटेजी वीडियो शेयर करूंगा कि हमारे अगर इतने सारे सिलेक्शंस आए हैं तो उन बच्चों के अंदर कॉमन क्या था, हमारे पढ़ाने के तरीके में क्या डिफरेंस था जिसकी वजह से सिलेक्शन बहुत हाई आए हैं, तो उन सबको भी मैं डिस्कस करूंगा। Finally comes the interview stage. अब ये जो 2200 बच्चा है इसमें से तो रैंक आ रही है 800 बच्चे की, जो बाकी 1400 बच्चा डिस्क्वालीफाई हो गया है इंटरव्यू के बाद, उसमें क्या कमी रही थी? तो interview is not about knowledge, interview is about understanding, interview is about approach, interview is about the sense of humbleness you are having for the society. आपके अंदर जो सोसाइटी के प्रति मॉडेस्टी है, सोसाइटी के प्रति सेक्रीफाइस करने की एक भावना है और सोसाइटी को सर्व करने की एक भावना है, along with the right attitude, तब जाके जो है आपका इंटरव्यू क्वालिफाई होता है। कि वो जो आपकी वाइब्स, जिसको मैं बोलता हूं कि वाइब्स बहुत पॉजिटिव होनी चाहिए, आपकी पर्सनैलिटी के अंदर पेशेंस होना चाहिए, आपकी पर्सनैलिटी के अंदर एक inherent honesty, honesty is not about the financial honesty, honesty आपके अंदर ईमानदारी, आपके अंदर हार्ड वर्किंग एटीट्यूड एक दिखना चाहिए, क्योंकि ये जो जॉब है ये बहुत ही डिमांडिंग जॉब है in terms of time, effort and intelligence. तो इन जॉब्स में अगर आपको सर्व करना है तो you are suppose to have a required set of value system. आपका value system is suppose to be very well placed, तभी एक एथिक्स का पेपर भी रखा गया है, तभी आप एथिक्स को क्वालिफाई कर पाएंगे। तो इस तरह से ये जो इंटरव्यू स्टेज है ये फाइनल स्क्रीनिंग को तय करती है। तो इंटरव्यू विल मेक श्योर कि कोई भी नॉन कॉम्पिटेंट बच्चा, रिलेटिवली लेस कॉम्पिटेंट बच्चा जिसका वैल्यू सिस्टम नहीं सही जगह पे प्लेस्ड है, वो सर्विसेज के अंदर एंटर ना करे। तो इसलिए ये बहुत ही डिफिकल्ट examination माना जाता है, क्योंकि इसके बाद जब आप ias ऑफिसर बनते हैं, आप इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज में जाते हैं, फॉरेन सर्विसेज में जाते हैं, इंडियन पुलिस सर्विसेज में जाते हैं, ये बहुत ही रिस्पॉन्सिबल जॉब्स है। आप समझिए ना कि एक पुलिस ऑफिसर की कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इतने बड़े एरिया के लॉ एंड ऑर्डर को उसने देखना है, एक ias ऑफिसर ने इतने बड़े एरिया के लॉ एंड ऑर्डर के साथ साथ उसके डेवलपमेंट को भी देखना है। तो ये बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी जिसके अंदर आप 20-20, 30-30 लाख लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने वाले हो, तो इस तरह की कॉम्पिटेंट जॉब है ये। इसलिए इसमें best brain, best values based person ही जा सकता है। तो इसको इंश्योर करता है ये पूरा प्रोसेस। इसलिए जब भी आप तैयारी शुरू करें तो इन चीजों को अपने दिमाग में रख के इस तैयारी को अप्रोच कीजिए, right. Moving ahead with the second part कि अब हम इन सबको, ये तो पेपर के बारे में था, अब हम इसको कैसे एग्जीक्यूट करने वाले हैं। तो हमने देखा कि इस पूरे पेपर में लर्निंग, एक शब्द आप जरूर लिखिए, लर्निंग हमेशा इंक्रीमेंटल होगी। इंक्रीमेंटल का मतलब है आप रातों रात ias ऑफिसर नहीं बनेंगे, आपने बेबी स्टेप से चीजों को शुरू करना है। हर स्टेज के बाद सेकंड स्टेज में जब भी गियर शिफ्ट करेंगे तो गियर शिफ्ट करते हुए कुछ चीजों का ध्यान रखना है। जैसे मैं आपको एक उदाहरण यहाँ पे देता हूं, आप समझ पाएंगे जो लोग तैयारी के प्रोसेस के दौरान है कि हम लोग केवल अगर लक्ष्मीकांत पढ़ते रहेंगे, स्पेक्ट्रम पढ़ते रहेंगे तो उससे पेपर क्लियर नहीं होगा। हमें पहले पेपर के सारे एस्पेक्ट को कवर करना होगा, साथ ही साथ हमें अपनी एक बेसिक फाउंडेशन क्लियर करनी होगी। आप चाहे CivilsTap के माध्यम से coaching को ज्वाइन कीजिए, कहीं पर भी पढ़िए, लेकिन अपने बेस को जरूर स्ट्रॉन्ग कीजिए। मींस जैसे बार-बार बोला जाता है आपको कि एनसीईआरटी इस पूरे प्रोसेस का फाउंडेशनल ब्लॉक है, कि एनसीईआरटी इसमें आपको जरूर आपका बेस को क्रिएट करेंगे। तो इन एनसीईआरटी से आपका बेस बनता है। लेकिन एनसीईआरटी तो आपने सिक्स क्लास में भी पढ़ी है और हम भी सिक्स क्लास की एनसीईआरटी आपको पढ़ा रहे हैं, सेवंथ की पढ़ा रहे हैं, एट्थ की पढ़ाते हैं, नाइन्थ पढ़ाते हैं। तो ये जो बेसिक एनसीईआरटी है जो 10 साल, 11 साल, 12 साल का बच्चा पढ़ता है, वो एक ias ऑफिसर के लिए क्यों जरूरी है? आप समझिए कि एनसीईआरटी बहुत ही मैच्योर किताबें हैं, लेकिन जब हमने उस उम्र में एनसीईआरटी पढ़ी, हमें वो मैच्योरिटी नहीं थी। आज जब मैं उन एनसीईआरटी को पढ़ता हूं तो मैं एक ias के पर्सपेक्टिव से पढ़ता हूं, इसलिए foundation is very much required. तो यदि आप स्वयं एनसीईआरटी पढ़ेंगे आप उसमें से ज्यादा ग्रेस नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अभी आपकी अंडरस्टैंडिंग चीजों की नहीं है, आपको पेपर के बारे में नहीं पता है। आपने मन बनाया तैयारी करने का और आपने एनसीईआरटी उठाई क्योंकि सबने बोला था और आपने उस बुक्स को पढ़ लिया। लेकिन आप समझे कि उन एनसीईआरटी को UPSC के पर्सपेक्टिव से पढ़ना ज्यादा जरूरी है कि अगर मैं इंडिया के एग्रीकल्चर को पढ़ता हूं, अगर मैं इंडिया के इंटरनेशनल रिलेशंस को पढ़ता हूं, तो मैं एक UPSC के दृष्टिकोण से, के पर्सपेक्टिव से, के नैरेटिव से पढ़ना शुरू करता हूं। वो नैरेटिव इंपॉर्टेंट है, जिसको मैं बोलता हूं कि जब आप भी आप फाउंडेशन पढ़ो, जब आप फाउंडेशन को बिल्ड करोगे तो आप इस पर्सपेक्टिव से फाउंडेशन को बिल्ड करेंगे। फाउंडेशन को स्ट्रांग बनाने के लिए एक हमारा फ्री ऑफ कॉस्ट ही प्रोग्राम है, आप हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर देख सकते हैं। इस चैनल की एक प्लेलिस्ट है हमारे यूट्यूब चैनल में, जिसमें हमने अलग-अलग क्लासेस की एनसीईआरटी, सिक्स टू टेंथ क्लास की एनसीईआरटी हर सब्जेक्ट की कवर की है, इकोनॉमी की ट्वेल्थ तक भी कवर की है। तो ज्योग्राफी के इसके अंदर 10 लेक्चर को रखा गया है, जिससे आपकी फाउंडेशन को स्ट्रॉन्ग किया जाएगा कि आप डायरेक्टली तैयारी में ड्वेल ना करें, उससे पहले आपका एक कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा, आप पूरे UPSC को चारों ओर से देख पाओगे और ज्योग्राफी को कैसे अप्रोच करोगे, कैसे हिस्ट्री को करोगे, कैसे साइंस को करोगे, पॉलिटी को करोगे और एनवायरमेंट एंड, uh, इकोनॉमी को करोगे तो जिनको चार major subject history, geography, polity and economy, इनको बोला जाता है पिलर्स ऑफ UPSC. इन चार सब्जेक्ट को जब आप तैयार करेंगे तो इसके लिए हमारी प्लेलिस्ट है और इसी प्लेलिस्ट में जाके आप इन चार सब्जेक्ट को तैयार कर सकते हैं, उनके बेसिक को तैयार कर सकते हैं जिन लोगों ने तैयारी को अभी शुरू करना है, राइट। एक काम आप लोगों ने ये करना है। दूसरा आपने क्या करना है, जब हम लोगों ने बेसिक अंडरस्टैंडिंग डेवलप कर ली, टोटल एनसीईआरटी के 50 लेक्चर्स हैं, जब आपने बेस बना लिया है, उस बेस के बाद आप लोगों ने अब सेकंड स्टेज के लिए आप लोग तैयार हो चुके हैं जब आप रियल तैयारी में ड्वेल करें। तो इस अंडरस्टैंडिंग वाले फेज में आपने सारी एनसीईआरटी जो हमने पढ़ाई है उनको भी पढ़ना है, उसके साथ साथ आपने इन एनसीईआरटी में अपने जो अंडरस्टैंडिंग है उसको डेवलप करते हुए फिर प्रिपरेशन को शुरू करना है। जब आप प्रिपरेशन को शुरू करते हैं ये आठ से नौ महीने का टाइम फ्रेम रहता है। इसको बोला जाता है कि अब आपने अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करना है, चीजों को समझना है, कॉन्सेप्ट को समझना है, आपने इंटरनेशनल रिलेशन के वैल्यूज को समझना है, आपने गवर्नेंस को समझना है, वर्ल्ड हिस्ट्री को समझना है। तो इस तरह से आपने अलग-अलग चीजों के कॉन्सेप्ट पे काम करना है। तो इसमें आठ से नौ महीने लगेंगे जिसमें हम आपकी अंडरस्टैंडिंग, जिसमें हमारा ये कोर्स चलेगा। तो इस कोर्स के रूपरेखा मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से आपकी अंडरस्टैंडिंग को डेवलप किया जाता है। एक बार नौ महीने तक आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो गई, उसके बाद हम आपकी वैल्यू एडिशन करेंगे। वैल्यू एडिशन मींस इन कॉन्सेप्ट के ऊपर आपको करंट अफेयर पढ़ाए जाएंगे। करंट अफेयर कैसे पढ़ाए जाएंगे? प्रीलिम्स का करंट अफेयर पढ़ाया जाएगा, एक आपको मेंस का करंट अफेयर पढ़ाया जाएगा। ये आपकी वैल्यू को ऐड करेगा, वैल्यू एडिशन करेगा। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है कि जो आपने बेस पढ़ा उसमें वैल्यू एडिशन होनी चाहिए, क्योंकि UPSC में सारा ही करंट आता है, डायनामिज्म बहुत ज्यादा है, तो करंट को हम लोग इग्नोर नहीं कर सकते, तो वैल्यू एडिशन भी आपकी की जाएगी। इसके बाद फोर्थ स्टेज आती है जिसको बोला जाता है असेसमेंट, कि आप जो बेसिक पढ़ रहे हैं, जो वैल्यू ऐड कर रहे हैं, उस सबसे अभी आपका क्या स्टैंडर्ड है, आप कहाँ पे खड़े होते हैं, कितने पानी में खड़े हो, तो असेसमेंट होगी। तो असेसमेंट के तरीके में बताऊंगा कि आप अपने को कैसे असेस कर सकते हो। तो अगर हम ये सारे काम करते हैं तब हम बोलते हैं कि हम UPSC की तैयारी बहुत प्लान्ड और स्ट्रेटेजाइज्ड वे में कर रहे हैं। UPSC नहीं क्लियर होता, मैं बार-बार बता रहा हूं, UPSC बहुत इजीली क्लियर नहीं होता है अगर आपका अप्रोच ठीक नहीं है, आपकी स्ट्रेटेजी ठीक नहीं है, आपके पास सही मेंटोर नहीं है, आपके पास सही स्टडी मटेरियल नहीं है, आपके पास सही असेसमेंट के तरीके नहीं है, आपको नोट्स बनाने के तरीके नहीं आते, तो आपका UPSC क्वालिफाई नहीं हो सकता। तो इस चीज का ध्यान रखिए, राइट। मूविंग अहेड कि how we are going to execute our course. तो हम लोगों ने क्या करना है, ये जो आठ से नौ महीने जिसमें मैंने बोला कि आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी, वैल्यू एडिशन होगी और असेसमेंट होगी, ये तीनों स्टेजेस को हम एक साथ क्लब करके आपके समक्ष रखेंगे। सबसे पहले हम लोगों ने आपको जनरल स्टडीज के सब्जेक्ट्स को पढ़ाना है, जिसको सामान्य ज्ञान जीएस बोला जाता है, जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है सिविल सर्विसेज का। अब ये जो लेक्चर है ये रिकॉर्डेड फॉर्मेट में है। रिकॉर्डेड फॉर्मेट का मतलब है हफ्ते में छह दिन आपको ये लेक्चर सुबह दस बजे मिला करेंगे। इन लेक्चर की ब्यूटी क्या है, अगर आप वर्किंग प्रोफेशनल हैं तो भी आप इन लेक्चर को ज्वाइन कर सकते हैं। आप क्या कीजिए, इन लेक्चर्स को देखने के लिए आपने सिंपल इन लेक्चर्स को ज्वाइन, इस बैच को ज्वाइन किया, सुबह दस बजे आपको लेक्चर मिल जाएगा। आप college going हैं, आप वर्किंग प्रोफेशनल हैं, आप फुल टाइम तैयारी कर रहे हैं, आप अपने टाइम के अनुसार इन लेक्चर को कभी भी देख सकते हो और कितनी बार भी देख सकते हो। ये इनके अंदर हम लोगों ने एक फ्री हैंड रखा है अपने सॉफ्टवेयर के तरीके से कि आपको जितनी मर्जी बार इन लेक्चर्स को रिपीट करना है आप उतनी बार इनको देखते जाओ। आपको कोई डाउट आ रहा है इन्हीं लेक्चर में देख लो। हर लेक्चर के नीचे एक डाउट बॉक्स रखा गया है, वहां पे आप डायरेक्टली अपने फैकल्टी के साथ कम्युनिकेट कर सकते हो, राइट। डाउट के तरीके भी मैं बताऊंगा। तो इस तरह से आपके ये जीएस के लेक्चर्स हैं। एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट प्रीलिम्स में आता है, जो लोग साइंस के बच्चे हैं, आर्ट्स बैकग्राउंड से हैं, उनको डर लगता है सी सैट से। C SAT stand for civil services aptitude test, जिसके अंदर मैथ्स है, रीजनिंग है, इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन है। तो ये तीन चीजें जो है सी सैट को कॉन्स्टिट्यूट करती हैं। तो सी सैट भी अपने आप में एक फोबिया है, क्योंकि with the passage of time the paper has become difficult, तो लोग सी सैट को डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं। तो सी सैट को भी क्वालिफाई करना उतना ही आवश्यक है जितना जीएस को है। तो हम लोगों ने आपको जीएस पढ़ाना है और जीएस आपको प्रीलिम्स और मेंस दोनों के पर्सपेक्टिव से पढ़ाना है, साथ में सी सैट आपको पढ़ाना है। सेकंड इज, अब हर लेक्चर के नीचे नोट्स अटैच्ड हैं। हमारा मेथड आप देखो ना कि क्या अप्रोच में डिफरेंस है, क्यों रिजल्ट्स इतने ज्यादा हैं, कि हमारा मेथड जो है वो डिक्टेशन बेस्ड मेथड नहीं है, वो रॉट लर्निंग को प्रमोट नहीं करता। हम जब आपको पढ़ाते हैं तो हम बहुत अच्छी पीपीटीज दिए, तो अभी जैसे बेसिक पीपीटीज हैं क्योंकि इससे मैंने आपको चीजों को समझाना है। जब मैं ज्योग्राफी आपको पढ़ाऊंगा तो आप देखेंगे एनसीईआरटी वीडियोस के अंदर कि किस तरह से हमने एनिमेशंस को यूज किया हुआ है, किस तरीके से हमने इतने अच्छे अच्छे डायग्राम्स को यूज किया हुआ है, किस तरह से जीआईएफ को यूज किया हुआ है, जिससे हम लर्निंग को बहुत सरल कर रहे हैं। तो इस तरीके से हम आपको पढ़ाएंगे। तो आपको पढ़ाने के बाद आपको लिखवाएंगे नहीं क्लासेस में, classes will be very crisp. एक से डेढ़ घंटे का लेक्चर होगा जो बिल्कुल नॉलेज और क्रिस्प होगा, जिसमें प्योर कॉन्सेप्ट डेवलप किए जाएंगे, राइट। अब हर लेक्चर के नीचे एक हैंड आउट अटैच्ड है। हैंड आउट की ब्यूटी क्या है कि हैंड आउट में ऑलरेडी UPSC के आए हुए previous year prelims and mains के क्वेश्चन इनकॉर्पोरेटेड है। जो मैंने बोला था कि आपका कंटेंट बहुत अच्छी डायरेक्शन में होना चाहिए, तो उस कंटेंट में क्या है कि you should know कि UPSC में इस टॉपिक को कैसे पूछा जाएगा। मैं आपको इंडिया के माउंटेन सिस्टम पढ़ा रहा हूं, हिमालयाज पढ़ा रहा हूं, तो you should know कि आज तक हिमालय से UPSC ने कितने सवाल पूछे हैं। इफ यू विल सी कि अरे पचास सवाल पूछे हैं प्रीलिम्स में, that means mountain system is a very important part for prelims examination, मेरे को ध्यान से पढ़ना चाहिए इसको। साथ ही साथ मैंने देखा अरे मेंस में भी इसमें से बहुत सवाल आते हैं, तो मेंस प्री और मेंस में UPSC में बहुत क्वेश्चन आ रहे हैं, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इस तरीके से हम UPSC को अप्रोच करेंगे कि हम UPSC का कोई टॉपिक पढ़ेंगे, आपके नोट्स के अंदर ऑलरेडी उससे आए हुए प्रीलिम्स और मेंस के क्वेश्चंस इनकॉर्पोरेटेड हैं, साथ में प्रैक्टिस के लिए एक्स्ट्रा क्वेश्चन दिए हुए, तो आपकी प्रैक्टिस भी बहुत अच्छी हो जाएगी। तो इस तरीके से आपके नोट्स डिवाइस किए गए हैं, बहुत स्मार्ट नोट्स हैं ये। आप देखिए इन नोट्स से आपकी लर्निंग इतनी ईजी हो जाएगी और इतनी फास्ट हो जाएगी, जो चार साल का सफर है वो एक साल में आप लोग तय कर पाओगे, राइट। इसके अलावा आपको जैसा कि मैंने बताया, आपको करंट अफेयर रोज पढ़ाया जाएगा, प्रीलिम्स का और मेंस का। ये हमारे यूट्यूब चैनल पे ही पढ़ाया जाता है, लाइव पढ़ाया जाता है। इसके वीडियोस के साथ साथ आपके नोट्स भी हम शेयर करते हैं। इन नोट्स को आपने पढ़ना है, संभाल के रखना है, अगले साल रिवाइव फिर इन्हीं से करना है, राइट। तो इस तरीके से आपको कॉन्सेप्ट बेसिक पढ़ाया जाएगा, आपको करंट पढ़ाया जाएगा। अब आपके वीक के अंदर डाउट सेशन लिए जाएंगे। हर संडे आपकी लाइव डाउट सेशन क्लासेस हैं, हर संडे को। इन क्लासेस को आपका सबसे पहले एक टेलीग्राम ग्रुप बनेगा। टेलीग्राम ग्रुप में आपके बैच के जो भी बच्चे हैं उसके अंदर हमारा एडमिन स्टाफ भी है, हमारी फैकल्टीज भी है, हमारी आईटी टीम भी है, सब लोग हैं। अगर फर्स्ट प्लेस में अगर आपको कोई भी टेक्निकल ग्लिच आता है, कोई टेक्निकल इश्यू है, कोई आप नोट्स पढ़ रहे हैं, कहीं के भी पढ़ रहे हैं, आप कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, आपसे नहीं हो पा रहा, आप उसकी फोटो खींच के टेलीग्राम पे डाल दो, तो कंसर्न फैकल्टी वहां पे रिवर्ट कर देती है। तो मींस आपके डाउट रिजोल्यूशन को बहुत फास्ट एंड प्रॉम्प्ट बनाया गया है। सेकेंडली, हर लेक्चर के नीचे आपका डाउट बॉक्स है, आपको कोई भी समस्या लेक्चर के नीचे टाइप करो, कंसर्न फैकल्टी वहीं पे रिवर्ट कर देगी। थर्ड पार्ट, ये जो लाइव डाउट सेशन क्लासेस हैं, इसमें हम लोग रेदर देन एकेडमिक डाउट को डिस्कस करें, हम यहाँ पे स्ट्रेटेजी को डिस्कस करते हैं, विजन को डिस्कस करते हैं, पर्सपेक्टिव को डिस्कस करते हैं। इनसे पेपर निकलता है। आप देखिए कि पढ़ तो दस लाख बच्चा रहा है, लेकिन पेपर आठ सौ नौ सौ बच्चा निकालता है। दस लाख में से सात लाख बच्चा तो सीरियसली पढ़ता होगा, जो पूरी शिद्दत से पढ़ता है, उन सबका सिलेक्शन नहीं हो पा रहा। रीजन ये नहीं है कि वो हार्ड वर्किंग नहीं है, रीजन ये नहीं है कि वो सिंसियर नहीं है, रीजन है उनके पास राइट अप्रोच और डायरेक्शन नहीं है। इसलिए आप देखोगे कि जनरली पेपर कौन क्वालिफाई करते हैं, जो जिनके पेरेंट्स सिविल सर्विसेज में है, है ना, जिनके पास अच्छे एकेडमीज की बैकिंग है, जिनके पास जो है अच्छे इंस्टीट्यूट में जाना हो सकता है, वो लोग क्लियर कर रहे हैं, क्योंकि वहां पे राइट अप्रोच मिलेगी। फैमिली में ब्यूरोक्रेट है तो राइट अप्रोच मिलेगी। ये पेपर डायरेक्शन का पेपर है। तो अगर हम आपको यहाँ पे इतने कॉन्फिडेंटली चीजों को प्रोजेक्ट करें तो that is because we know the pattern of UPSC, we know how one could clear the UPSC examination, we can give you the right direction. तो दिस इज द थिंग। तो इस पूरे में डायरेक्शन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। एक बार जब आपका सब्सटेंशियल अमाउंट ऑफ सिलेबस हो गया, in the month of February आपकी टेस्ट सीरीज शुरू हो जाएगी, both for prelims and mains examination, क्योंकि आपका मेंस तो प्रीलिम्स तो मई के मंथ में है। तो हम लोग जैसे जब आपका सितंबर में बैच शुरू होगा, September, October, November, December, January and February, in six month आपका एक considerable amount of syllabus complete हो चुका होगा। जब आपका एक considerable amount of syllabus complete हो चुका होगा, तब आपका टाइम आ जाएगा, अब आप टेस्ट सीरीज दे सकते हो प्रीलिम्स और मेंस की। इसलिए फरवरी में आपके प्रीलिम्स और मेंस की टेस्ट सीरीज चलेगी। ये टेस्ट सीरीज प्रीलिम्स की जब तक आपका अट्ठाईस मई को प्रीलिम्स नहीं होता तब तक आपकी चलती रहेगी।
मेंस की टेस्ट सीरीज आपकी अप्रैल मंथ में रुक जाएगी और वो फिर रिकॉन्टिन्यू होगी आफ्टर योर प्रीलिम्स examination. तो मेंस की टेस्ट सीरीज दो पार्ट में कंटिन्यू होती है, एक बिफोर प्रीलिम्स, एक पोस्ट प्रीलिम्स। इसको भी स्ट्रेटेजी रखा गया, स्ट्रेटेजाइज करके रखा गया है क्योंकि प्रीलिम्स के बाद आपको इमीडिएट आंसर राइटिंग की बहुत रिक्वायरमेंट है, इसलिए उसको उस तरीके से रखा गया है। एक बार जब आप मेंस examination को क्वालिफाई करते हो तो हमारा ही एक्सपर्ट्स का पैनल, जिसके अंदर ऑलरेडी ias, ips ऑफिसर्स हैं, वो लोग आपको इंटरव्यू सेशंस में गाइड करते हैं। तो हम आपके मॉक इंटरव्यू रखते हैं, उसके अलावा हम आपके ऑफिसर्स के साथ जूम मीटिंग को सेट करते हैं, जिससे आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड किया जाता है, वन ऑन वन इंटरेक्शन का पूरा स्कोप मिलता है। तो इस तरह से आपको इंटरव्यू के लिए भी तैयार करना है, क्योंकि हमने आपको end to end prelims, mains और इंटरव्यू तीनों लेवल पे सपोर्ट करके सिलेक्शन देनी है, राइट। तो ये एंड टू एंड एक प्रोग्राम हम लोगों ने डिवाइस किया है जिसके अंदर पेपर से जुड़े सारे पर्सपेक्टिव को कवर किया जाता है, राइट। मैं फिर से आपको रिपीट करता हूं, ये पेपर केवल पढ़ने का नहीं है, ये पेपर राइट अप्रोच और राइट प्रोसेस को फॉलो करने का है। प्रोसेस ओरिएंटेड अप्रोच से हमारे पेपर को क्वालिफाई करने की संभावनाएं बहुत ज्यादा बढ़ जाती हैं, राइट। तो इस तरीके से हम इस पेपर को अप्रोच करेंगे, राइट। इसके अलावा आपकी कोई भी समस्या है, मैं फिर से अपना कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, तो आप डायरेक्टली मेरे को कॉल कर सकते हो। अगर आपको किसी भी प्रकार की इंक्वायरी करनी है, कोई भी डाउट ले करना है, कोई भी स्ट्रेटेजी से रिलेटेड डाउट है, वर्किंग प्रोफेशनल हो, college going हो, तो आप डायरेक्टली मेरे साथ बात कर सकते हैं। ऑलराइट, चलिए जी, थैंक्स अ लॉट।